Welcome to pure cooking. इस वीडियो में मैं Hyderabadi hotel style mutton fry की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये मटन आपने बहुत बार होटल्स में खाया होगा, Hyderabadi hotels में ये बहुत ही हाई प्राइस में मिलता है। हम बहुत ही आसानी से इसे घर पे बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं ये मज़ेदार सा mutton fry. इसके लिए मैंने कुकर में हाफ cup oil गरम किया है। अब इसमें ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज और इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। हाई फ्लेम पर इसको इस तरह से चलाते हुए बिल्कुल इसका कलर गुलाबी होने तक हमने फ्राई करना है। इसका कलर बिल्कुल चेंज नहीं होना चाहिए, बस हल्की सी ये सॉफ्ट हो जाए इतना ही हमने इसको फ्राई करना है। अब देखिए इसके किनारे पिंक से हो गए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे टू टीस्पून Ginger garlic paste और इसको भी अच्छे से भून लेंगे। अब ऐड करेंगे नमक टेस्ट के हिसाब से और आधा किलो मटन मैंने धो के छन्नी में रखा था वो भी ऐड कर देंगे। मटन जो है वो हड्डी वाला है, हड्डी वाला मटन बहुत फ्राई मज़ेदार लगता है mutton fry. आप चाहें तो बोनलेस का भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी मैंने डाल के अच्छे से भून लिया है। गोश्त ऐड कर देंगे और इसको हाई फ्लेम पर हमने अच्छे से भूनना है। इस वक्त तक भूनना है कि मटन का कलर बिल्कुल वाइट हो जाए। इस तरह से भून कर पकाएंगे तो मटन बहुत ही जूसी सक्यूलेंट सा बनेगा। तो बस दो से तीन मिनट के लिए इसको आपने हाई फ्लेम पर अच्छे से भून लेना है। ये देखिए मटन का कलर जो है वो हल्का सा चेंज हो जाएगा और ये बिल्कुल वाइट सा हो जाएगा मटन। उस वक्त तक हमने इसको भून लेना है। और जैसे ही मटन का कलर चेंज हो जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे two teaspoon red chilli powder और अच्छे से मिक्स करेंगे। और चिली पाउडर के साथ में भी हमने मटन को इसी तरह से फ्राई कर लेना है। अब जैसे ही मिर्ची इसमें अच्छे से मिल जाएगी हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो ये क्योंकि मटन है तो बहुत जल्दी गल जाता है, तो बस मैं एक cup पानी इसमें ऐड करूँगी और चार से पाँच विजिल होने तक ही इसको पका लूँगी। और जैसे ही इसका प्रेशर रिलीज़ होगा हम इसको खोल कर देख लेंगे। तो लिड लगा लिया है मैंने और इसको प्रेशर दे देंगे चार से पाँच विजिल होने तक। और ये देखिए अच्छे से प्रेशर इसमें आ गया था। अब प्रेशर रिलीज़ होने के बाद में मैंने इसे अच्छे से खोल लिया है। फिर से स्टोव की फ्लेम ऑन कर दी है। इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा Curry leaf, कटी हुई हरी मिर्च और यह है हैदराबादी Garam masala powder. इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे है, आप देखकर बना सकते हैं। और यही पाउडर इसमें ऐड करिए, इससे बहुत टेस्टी mutton fry बनता है। लास्ट में इसमें थोड़ी सी कोतमीर ऐड करेंगे यानी Coriander leaves, और हाई फ्लेम पर फिर से एक बार इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे गोश्त को। तो ये जो मसाला है ये हल्का सा ड्राई हो जाएगा, उस वक्त तक हमने इसको फ्राई करना है। तो बस दो से तीन मिनट ही लगेंगे और ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा इस तरह से। ये देखिए तो बहुत ही मज़ेदार सा mutton fry बनकर तैयार है। इसको आप रोटी या चावल दोनों के साथ में सर्व कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी ये mutton fry बनता है हल्के से मसाले के साथ में। तो इस mutton fry की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और रेसिपी अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको hyderabadimuttonfry की रेसिपी अच्छी लगेगी। और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के लिए। ये देखिए कितना जूसी सॉफ्ट सक्यूलेंट सा मटन बनकर तैयार हुआ है। जैसे मैंने कहा हैदराबाद में ये जो डिश है ये बहुत ही हाई प्राइस में आपको होटल्स में मिलेगी मटन में, जिसको आप घर पे आसानी से बहुत ही कम मसालों के साथ में बना सकते हैं बहुत ही जल्दी। तो ज़रूर ट्राई कीजिए।